नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे IGL के बारे में, इंद्रप्रस्था गैस के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे जो है निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बन रहा है और कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। सो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखेगा। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी के फंडामेंटल्स जो हैं गाइस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम के किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। कंपनी की जो annual growth, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारी की सारी पॉजिटिव है गाइस। कंपनी की जो डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर है वो भी काफ़ी अच्छी है गाइस। सो गाइस, आपको पता है, आप हमारी पहली वीडियोस देख सकते हैं, हमने आपको कहा था कि IGL share है वो काफ़ी जो है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है और इस शेयर में आपको जो है अच्छे खासे रिटर्न देने की जो है क्षमता है। और आपको पता है IGL में एक तगड़ी रैली आपको देखने को मिली गाइस। कंपनी जो है छः परसेंट से ज़्यादा रिटर्न एक दिन में जो है दे के चलेगी अपने जो है इन्वेस्टर्स को और शेयर होल्डर्स को। तो मैंने आपको कहा था गाइस कि आप जो है इस शेयर पे पॉइंट लीजिए, ये शेयर जो है आने वाले टाइम में आपको अच्छे खासे रिटर्न देने की क्षमता है गाइस। हमने आपको कहा था गाइस आपको गैस सेक्टर में जो थोड़ा पेन देखने को मिल सकता है गाइस, क्योंकि जो है गवर्नमेंट ने गैस के प्राइसों में जो है कटौती लाई है एज अ दिवाली गिफ्ट जो गवर्नमेंट हर साल देती है लोगों को, तो उसकी वजह से आपको गैस सेक्टर में थोड़े पेन देखने को मिलेगी गाइस। लेकिन आपको पता है जो IGL है उसका धमाकेदार रिजल्ट रहा है। हमने आपको पहले कहा था कि IGL का जो रिजल्ट है वो धमाकेदार रहेगा। और ऊपर से जो है IGL में जो बाइंग हो रही है गाइस, काफ़ी जो हैवी वॉल्यूम में बाइंग हो रही है। आप देख सकते हैं कैंडल स्टिक क्या हैवी वॉल्यूम में या खरीदारी हुई, क्या एक बुलिश कैंडल बनी हुई है गाइस। तो अब जो है गाइस इस शेयर में मुझे लगता है जो आपको पेन देखने को मिल रही थी वो अब हो चुकी है ख़त्म। अब यहाँ से एक इसमें आपको एक रैली ही देखने को मिलेगी। 400 का आपने इसमें स्टॉप लॉस लेके चलना और 518 के जो है टारगेट आपको इस शेयर में आने वाले टाइम में देखने को मिल सकते हैं। और गाइज ऊपर से गैस के प्राइसेस सर्दियों में बढ़ने ही वाले हैं गाइज, इसमें कोई दो राय नहीं है। जो रशिया है वो वैसे भी गैस सप्लाई में जो है बहुत ज़्यादा कमी ला रही है, जिससे जो है यूरोप में गैस की डिमांड बहुत बढ़ेगी, जिससे इंटरनेशनल मार्केट में गैस के प्राइसेस स्पाइक करेंगे और जो हमारा इंडियन डोमेस्टिक मार्केट है यहाँ पे भी गैस के प्राइसेस बहुत ज़्यादा स्पाइक करेंगे। तो मेरी आपको यही राय रहेगी गाइज, अगर आप इस शेयर में जो है कन्विक्शन लेने को तैयार है तो पूरे सर्दी इस शेयर को जो है होल्ड कीजिए। सर्दियों में हमारी स्टडी के हिसाब से हमें लग रहा है कि गैस सेक्टर जो है आउट परफॉर्म करेगा और IGL सेक्टर, IGL share जो है वो सबसे बड़ा जो आउट परफॉर्मर होगा। तो गाइज आप इस शेयर में जो है बुलिश रहिए। 500 के टारगेट इस शेयर में कहीं नहीं गए। कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, एबिटा भी बढ़िया है और आरएसआई इंडिकेटर भी। तो गाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।